Hello students, welcome to Topic Touch. इस वीडियो में हम एक unseenpassage का सॉल्यूशन करेंगे। यह unseenpassage class 10th के इंग्लिश के बोर्ड पेपर में 2022 में आ चुका है। तो हम इसको पढ़ेंगे और इसका हिंदी अर्थ लगा के इसके क्वेश्चंस का आंसर देंगे। तो देखिए, बहुत सारे स्टूडेंट्स ये चाहते हैं कि हमें इसकी ट्रिक मिल जाए सॉल्व करने की। तो देखिए, ऐसी कोई इसकी विशेष ट्रिक नहीं होती है। अगर आपको हिंदी अर्थ इसका आ जाता है लगाना, तब आप आसानी से इसके आंसर दे पाएंगे। हाँ, कई बार ऐसा होता है कि कई, अ, कई जो क्वेश्चन होते हैं उनके आंसर आपको डायरेक्ट मिल जाते हैं एक ही सेंटेंस में, लेकिन कुछ क्वेश्चन जो आपको समझने पड़ते हैं उसका आप हिंदी अर्थ लगाएंगे तभी आप समझ पाएंगे। तो मैं हमेशा आपको बोलता हूँ, जैसा कि इंग्लिश में एक कहावत है, practice makes a man perfect. Practice से ही व्यक्ति जो है वो परफेक्ट बनता है। तो आप जो बोर्ड पेपर में unseenpassage आए हैं उनका हिंदी अर्थ लगाइए और क्वेश्चन को देखिए किस टाइप से पूछा जाता है, तब आप इनको आसानी से कर पाएंगे। तो क्वेश्चन देखिए क्या है, read the following passage carefully and answer the questions given below it. इस पैसेज को हमें पढ़ना है केयरफुली और हमें इसके जो क्वेश्चन हैं उनके हमें आंसर देना है। तो चलिए हम इसका हिंदी अर्थ लगाते हैं। गुड डीड्स, अच्छे कार्य, मे बी डन, किए जा सकते हैं, बाय एनीवन, किसी के भी द्वारा, in any walk of life, जीवन के किसी भी कदम में, तो जीवन के किसी भी कदम में, या ये कह सकते हैं जीवन के किसी भी क्षेत्र में अच्छे काम किसी के भी द्वारा किए जा सकते हैं। अब कौन-कौन कर सकता है अच्छे काम? By the soldiers in the battlefields, जो सोल्जर्स होते हैं, सैनिक होते हैं, वो कहाँ अच्छे काम कर सकते हैं? बैटल फील्ड में, युद्ध में। बाय द वुमेन, औरतों के द्वारा अच्छे काम हो सकते हैं, इन द होम, घर में। The nurse in the hospital, जो नर्स होती है वो अच्छे काम कर सकती है हॉस्पिटल में। द बॉय एट स्कूल, जो लड़का होता है, बच्चा है, वो स्कूल में कर सकता है। और अथवा the inventor in the laboratory, जो इन्वेंटर है, आविष्कारक है, वो लेबोरेटरी यानी कि प्रयोगशाला में अच्छे काम कर सकता है। सच परफॉर्मेंस, ऐसे काम, ऐसे काम से क्या होता है, अगर हम अच्छे काम करते हैं तो आपको क्या मिलता है, इज़ द हैप्पीनेस, हैप्पीनेस मिलती है, खुशी मिलती है। इस वर्ड को हमने अंडरलाइन किया है, इसकी आपको आगे ज़रूरत पड़ेगी। Both of the doer, do means देखिए करना, डूअर मीन्स करने वाला।
या कर्ता बोल सकते हैं। तो देखिए इसको हम इसका हिंदी अर्थ फिर से देखते हैं। सच परफॉर्मेंस, ऐसे काम, ऐसे अच्छे काम, इज़ द हैप्पीनेस, इससे हैप्पीनेस मिलती है, खुशी मिलती है, बोथ ऑफ द डूअर, करने वाले को, एंड ऑफ दोज, और उनके लिए भी, उनको भी खुशी मिलती है, फॉर हुम, जिनके लिए इट इज़ डन, ये किया जाता है। मतलब जिनके लिए अच्छा काम करते हैं उसको भी, उसको भी खुशी मिलती है, और जो परफॉर्मर होता है, परफॉर्मेंस करने वाला जो व्यक्ति है, डूअर है, उसको भी खुशी मिलती है। इसके बाद the memory of a good deed, memory यानी कि याद, स्मृति, ऑफ अ गुड डीड, अच्छे काम की, अच्छे काम की स्मृति, इंस्पायर, प्रेरित करती है अदर्स, दूसरों को। तो अच्छे काम की जो याद है, स्मृति है, वो दूसरों को भी इंस्पायर करती है। टू डू लाइक वाइज, करने को, लाइक वाइज वैसे ही, वैसे ही काम, विद their fellow man, अपने साथियों के लिए। तो दूसरों को भी वैसे ही प्रेरित करती है कि वो भी अपने साथियों के लिए काम करें, अच्छे काम करें। यानी कि हम किसी के लिए अच्छे काम करते हैं तो दूसरे लोग भी इंस्पायर होते हैं कि चलो हमें भी अच्छे काम ही करने चाहिए। तो ये इसका हिंदी अर्थ हो गया। तो हिंदी अर्थ आप ज़रूर लगाइए, जो इसके वर्ड हैं डिफ़िकल्ट वर्ड आपको कॉपी में नोट कर लीजिए। और उसके बाद देखिए इसमें एक दो वर्ड तो हैं ही केवल जिनको आपको याद करना पड़ेगा। तो इसके बाद इसके क्वेश्चन के आंसर दीजिए। ये जो डिफ़िकल्ट वर्ड आप याद कर लोगे आगे के पैसेज में आपको काम आएंगे। पहला क्वेश्चन है, where does the performance of a good deed lead to. अब देखिए वेयर मीन्स कहाँ, the does the performance of good deed, अच्छे काम की जो परफॉर्मेंस है, प्रदर्शन है, लीड टू माने अग्रसर होना, जाना। मतलब अच्छा काम अगर आप करोगे तो उससे क्या होगा, क्या मिलेगा आपको। तो देखिए इसका आंसर आपको मिलेगा यहाँ पर। देखिए ये लिखा है सच परफॉर्मेंस, परफॉर्मेंस इसमें भी दिया है, देखिए वही शब्द आपको मिल गया, इज द हैप्पीनेस, मतलब ऐसे ही काम करने से, अच्छे काम करने से क्या होगा, इज द हैप्पीनेस, हैप्पीनेस मिलेगी बोथ ऑफ द डूअर, करने वाले को, एंड ऑफ दोज, और, और उनके लिए भी, for whom it is done, जिनके लिए काम किया गया है। तो क्या होगा, खुशी मिलेगी इससे।
तो यही इसका देखिए आंसर है। अब हम देखिए प्रेजेंट इंडेफिनिट का वाक्य है, प्रेजेंट इंडेफिनिट में पूछा गया है। तो देखिए ये सब्जेक्ट है the performance of a good deed, ये हम पहले लिखेंगे आंसर में, the performance of a good deed, इतना हो गया। इसके बाद देखिए ये मुख्य क्रिया है लीड। अब देखिए डबल इंट्रोगेटिव में एक क्वेश्चन पूछा गया है, आंसर देंगे हम अफर्मेटिव में। तो लीड अफर्मेटिव में क्रिया में एस जुड़ेगा, लीड्स मतलब होता है अग्रसर होना, आगे बढ़ना। तो अच्छे काम की जो परफॉर्मेंस है वो, वो आगे बढ़ेगी। टू, अब देखिए टू के बाद लीड टू इसमें लगा है, यहाँ से हम पूरा नकल कर लेंगे, यहाँ से बिल्कुल पूरा मिलेगा हमें, यहाँ से to the happiness both of, इससे खुशी मिलेगी both of the doer and of those for whom it is done. ये हमें पूरा का पूरा मिल गया यहाँ से, बस हमें इतना ये, ये क्वेश्चन से लेना पड़ा और यहाँ से हम ले, हमने लिख दिया the happiness both of the doer and of those for whom it is done. तो अच्छा काम करने से क्या होता है, हैप्पीनेस मिलती है दोनों के लिए, करने वाले के लिए और उनके लिए भी जिनके लिए ये काम किया गया है। अब इसके बाद देखते हैं दूसरा question, what does the memory of a good deed do, यानी कि अच्छे काम की जो मेमोरी है, याद है, वो क्या करती है। तो उससे क्या होता है, हमें देखिए ये पूरा मिल जाएगा, the memory of a good deed inspire, inspire करती है, प्रेरित करती है अदर्स, दूसरों को, to do likewise with their own fellow man, with their fellow man, अपने, अ, अ, साथियों के लिए भी वैसे ही काम करने के लिए। तो पूरा हम लिख देंगे the memory of a good deed inspires others to do likewise with their fellow man. इसके बाद नेक्स्ट देखते हैं। डियर स्टूडेंट्स, ऐसे ही और वीडियोस के लिए इस चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए। unseenpassage की और भी वीडियोस मैं करवा चुका हूं आपको, इसी चैनल पर प्लेलिस्ट में सभी वीडियोस मिल जाएंगी। और स्टोरीज जो आई हैं ट्रांसलेशन, उनका भी आपको इसी चैनल पर सॉल्यूशन मिल जाएगा, हर एक ट्रांसलेशन आपको मिल जाएगी। उसके लिए आपको क्या करना पड़ेगा, या तो आप प्लेलिस्ट में जाकर देख लीजिए, या जो ट्रांसलेशन है उसका पहला सेंटेंस लिखिए यूट्यूब पर, और उसके बाद चैनल का नाम लिख दी लिख दीजिए, टॉपिक Touch, स्पेलिंग सही लिखिएगा तो वो ट्रांसलेशन आपको आ जाएगी। उस ट्रांसलेशन का पहला सेंटेंस लिखना पड़ेगा आपको। क्वेश्चन तीसरा है, फाइंड आउट अ वर्ड, एक फाइंड वर्ड निकालिए इन द पैसेज, पैसेज से which is opposite of sadness, जो कि सैडनेस का अपोजिट है। सैडनेस का मतलब था दुख, तो इसका अपोजिट है हैप्पीनेस। देखिए यहाँ पर पैसेज में है, ये है, हैप्पीनेस मीन्स खुशी। चौथा क्वेश्चन है फाइंड आउट अ वर्ड, एक वर्ड निकालना है पैसेज से, पैसेज से ही आपको निकालना है, अपने मन से नहीं लिखना, ठीक है। जैसे आप जॉय नहीं लिख सकते हो, तो एक पैसेज से वर्ड निकालता है, निकालना है विच मीन्स जिसका मतलब हो समथिंग डन, मतलब कुछ किया गया है, कुछ जो काम किया जाता है। तो काम, काम मतलब तो ये है डीड, डीड मतलब काम या कार्य। ये डू का नाउन होता है, डू का नाउन होता है डीड, डू ये वर्ब है, इसका नाउन है डीड, तो इसका आंसर हो गया डीड। तो इस तरीके से ये पैसेज कंप्लीट होता है। अगर आपको वीडियो पसंद आया है इसे लाइक कीजिए, चैनल पर यदि आप नए हैं तो इसे सब्सक्राइब कर लीजिए। वीडियो देखने के लिए धन्यवाद।